जिसको एक बार सत्ता का खून मुँह लग जाता है, अपने आप को राजा मान लेते हैं, अपने आप को ही छाती पीट पीट के बोलने लग जाते हैं। खाली PARLIAMENT में जो लोग बैठे होंगे, जो मंत्री संतरी बन जाएँगे, वही ठेकेदार नहीं हो सकते। वो नुमाइंदे हैं, वो मुखौटे हैं। MODI की सरकार और MODI की गारंटी, ये असंवैधानिक है, लिख नहीं सकते। जिसने भी लिखा गलत है, सारे बोर्डों पे व्हाइट वॉश कर देगा ये देश का नागरिक। जहाँ पे MODI सरकार लिखा हुआ है, ये शब्द यूज नहीं कर सकते आप। अगर बैलेट पेपर से इलेक्शन हुआ तो 400 पार की बजाय 40 पार हो जाए तो बड़ा हैरानी होगी।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। ईवीएम का मुद्दा लगातार उठ रहा है और जनता के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट के वकील भी इसमें शामिल हो रहे हैं, लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दिखा रहे हैं कि ईवीएम को किस तरीके से हैक करा जा सकता है और लगातार ये बोल रहे हैं कि ईवीएम हैक होता है और ईवीएम की धांधली की वजह से ही सरकार बन रही है। इसी चीज़ पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट बलराज सिंह मलिक जी। सर, क्या कहेंगे, ईवीएम पर लगातार सवाल खड़े हुए जा रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंस भी लगातार हो रही हैं?
देखो, जो बिना आग के धुआँ नहीं उठता बेटा। अब पूरे देश में ये धुआँ उठ रहा है और हम सबको लगता है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराने की जो गारंटी है देश में, जो संवैधानिक अधिकार है लोगों का, वोटर का, वो कहीं ना कहीं इससे उसको नुकसान पहुंचता है। कोई ऐसी मशीनरी जिसमें गड़बड़ की जा सकती है और कोई गड़बड़ करे ना करे इस पे नहीं छोड़ सकते, और ऐसी चीज़ को हम अपना ही नहीं सकते जिसमें गड़बड़ की गुंजाइश है, जिसमें बिल्कुल ही गड़बड़ की गुंजाइश ना हो, बहुत मिनिमल हो और जिसमें कार्रवाई भी की जा सके, वो सिर्फ और सिर्फ है बैलेट पेपर से इलेक्शन। इसी वजह से AMERICA और या जो टेक्नोक्रेट देश हैं, जो INDIA से बहुत आगे हैं टेक्नोलॉजी में, जिनके यहाँ की टेक्नोलॉजी की मशीन भी और वहाँ के लोग भी हमारे से ज़्यादा टेक्नोलॉजी में आगे हैं, वो सब लोग भी जागरूक हैं टेक्नोलॉजी के प्रति। वहाँ भी ये इलेक्शन इसी वजह से बंद कर दिए ईवीएम से और बैलेट पेपर से इसलिए होता है कि वो चाहते हैं 100% विश्वसनीय तरीका ही अपनाना चाहिए। ये छोटा अधिकार नहीं है। 5 साल में लोग अपना भाग्य का फैसला करते हैं, अपने उन लोगों को लेके आना चाहते हैं जो उनके अनुरूप, उनकी आकांक्षाओं के अनुरूप और उनके इशारे पे चल पाएँ, उन जनप्रतिनिधियों को भेजना चाहते हैं। ईवीएम के जरिए गलत लोग पहुंच जाते हैं और जिसको एक बार सत्ता का खून मुंह लग जाता है, जो इस देश में शासन मानसिकता के लोग हैं, वो डेमोक्रेसी में हैं तो वो एक तरह से नुमाइंदे मुखौटे, मगर वो अपने आप को राजा मान लेते हैं, अपने आप को ही छाती पीट पीट के बोलने लग जाते हैं। कितनी जगह पे दिल्ली में मैं हमने देखा, कि वहाँ पे लिखा हुआ है MODI की सरकार और MODI की गारंटी। ये नॉनसेंस है, इससे बड़ा कोई नॉनसेंस शब्द नहीं हो सकता।
तो मतलब आपको लगता है कि MODI की गारंटी नहीं है?
अरे बेटा, ये असंवैधानिक है, लिख नहीं सकते। जिसने भी लिखा गलत है, नागरिक खड़ा होगा इस देश का, ऐसे सारे बोर्डों पे वाइट वॉश कर देगा ये देश का नागरिक। जहाँ पे MODI सरकार लिखा हुआ है, संविधान MODI सरकार या किसी एक्स वाई जेड की सरकार की अनुमति नहीं देता, संविधान भारत की सरकार की ही अनुमति देता है। उसमें चेहरे मोहरे बदलते रहते हैं, कौन है एक्स वाई जेड का कोई मायने नहीं है इस देश में।
तो फिर जो जो योग जो योग हाँ।
और ये मोद, ये MODI की गारंटी नहीं होती, ये शब्द यूज नहीं कर सकते आप, बोर्ड पे यूज नहीं कर सकते, देश के पैसे से यूज नहीं कर सकते। देश में भारत सरकार चलाने के लिए पैसा देश का टैक्स है, किसी आदमी के एडवर्टाइजमेंट के लिए देश के टैक्स का पैसा नहीं है। एडवर्टाइजमेंट किसी को MODI की करनी है तो उसकी पार्टी करे, ये देश एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकता लोगों की। ऐसे दिल्ली में देखते हैं, वहाँ सीएम अपना उसका बस के पीछे अपनी फोटो लगवाए बैठा है। देश के रेलवे स्टेशनों पे देखें, पेट्रोल पंपों पे देखें, वहाँ MODI अपनी फोटो लगाए बैठे हैं। ये कैसी मानसिकता के लोग हैं?
लेकिन फिर लोगों को पता कैसे चलेगा जब तक एडवर्टाइजमेंट या एडवर्टीजमेंट नहीं करा जाएगा?
क्या पता चलना है, क्या पता चलना है? भारत सरकार की स्कीम के एडवर्टाइजमेंट करो, आदमी के एडवर्टाइजमेंट की इजाज़त नहीं देता संविधान। ये गलत है, ये नॉनसेंस है, ये अधिनायकवाद की परंपरा को जन्म देने के लिए है, ये अनडेमोक्रेटिक है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। देश की सरकार पूरे वोटर की, पूरे देश की भागीदारी से चलती है। सब लोग लगातार भागीदार रहते हैं, रहना पड़ता है, उनको रहने का अपॉर्चुनिटी देनी पड़ती है। ये लोकतंत्र का नाम है। काली PARLIAMENT में जो लोग बैठे होंगे, जो मंत्री संतरी बन जाएंगे, वही ठेकेदार नहीं हो सकते। वो नुमाइंदे हैं, वो मुखौटे हैं, उनको अपना काम करना है। जब उनको कोई कान पकड़ के जनता कहे ऐसे नहीं ऐसे काम करना है, they have to follow it, उनको फॉलो करना चाहिए। वो राजा थोड़ा बना दिए, वो राजा के बच्चे थोड़ा है।
तो फिर वो ऐसे कैसे कह रहे हैं कि हम 400 पार लाएंगे, yogiadityanath जी कह रहे हैं हम 80 से 80 लाएंगे।
अगर बैलेट पेपर से इलेक्शन हुआ तो 400 पार की बजाय 40 पार हो जाए तो बड़ा हैरानी होगी, ऐसा माहौल है देश में।
आप कह रहे हैं कि बाहरी देशों में भी ईवीएम से अब चुनाव नहीं होता है, तो भारत क्यों नहीं सुन रहे, भारत की सरकार क्यों नहीं सुन रही है? लगातार आंदोलन हो रहे हैं तो वो क्यों नहीं मान रहे हैं?
अब देखो फिर मालिक कुछ और चिल्ला रहे हैं, नौकर हावी हो गए मालिक, मालिकों पे। अब मालिक फैसला करेंगे, ये मालिक को फैसला करें, उसी के लिए आवाज़ उठ रही है, उसी लिए ये संयुक्त मोर्चा है, ईवीएम हटाओ संयुक्त मोर्चा। अब ये मोर्चा सभी, अ, हर, अ, संघर्षरत या जो लोग आंदोलनरत लोग हैं, जो सही की आवाज़ उठा रहे हैं, जो इस भय के वातावरण में भी, भय और लालच के वातावरण में भी अपनी आवाज़ को बुलंद किए हुए, सब लोग इकट्ठे होंगे, एक मंच पे आएंगे और देश, अ, इसमें शामिल है। कितनी मिस कॉल आ रही हैं, इसका मतलब देश शामिल है, देश के लोग खुद खड़े होंगे।
मतलब अगर मिस कॉल्स आ रही हैं तो देश मतलब ज़मीनी स्तर पे कब आएंगे लोग?
ज़मीनी स्तर पे आ गए हैं, पूछो ना, किसी फिल्म थिएटर के बाहर जाके पूछो, रेलवे स्टेशन में पूछो, आप बस स्टैंड के बाहर जाओ, अस्पताल के बाहर जाओ, पूछ के देखो लोगों से क्या चाहते हैं। ज़मीनी स्तर पे पहुंच चुका है ये। ये तो अब संयुक्त मोर्चा जो ईवीएम हटाओ मोर्चा है, ये तो एक खाली कैटलिस्ट का काम कर रहा है। कैटलिस्ट का क्या मतलब है? जो किसी बात में काम में थोड़ी स्पीड लाने का रोल अदा करता है, और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। लोग खुद सामने आ रहे हैं, अब पूरा देश तैयार बैठा है इस काम के लिए।
वो कह रहे हैं हम जगह जगह जाके करेंगे, तो मतलब दिल्ली में कितना इस पे देख, देखने को मिल रहा है कि कौन गंभीर है?
दे, देखो ये तो दिल्ली के मेजोरिटी लोग चाहते हैं बैलेट पेपर से इलेक्शन हो। पूछ के देख लो लोगों से, आप किसी मॉल में जाइए पूछो, एक सर्वे करो बेटा इस बात का भी।
लोग चाहते हैं, सब चाहते हैं, तो फिर लोकसभा चुनाव जो नजदीक है उसमें क्या लग रहा है, उसमें होंगे बैलेट पेपर से चुनाव?
अगर ये बात नहीं मानेंगे तो लोग इतने खिलाफ हो जाएंगे, ये गड़बड़ भी करेंगे, गड़बड़ करने के बाद भी नहीं जीत पाएंगे। लोग जब जागरूक होते हैं, समाज जब खिलाफ हो जाता है, फिर कोई मशीन भी काम नहीं आनी इन लोगों के। इसलिए अच्छी बात है इनको सद्बुद्धि आए और देश की बात को माने और अपने देश के दिल की आवाज़ के साथ अपना दिल मिलाएं, बेईमाने में ना रहें, सरकार में बने रहने की कुछ चेष्टा ना करें और देश जिसको चाहता है उनको इलेक्शन जीतने दें और उनको जनता के नुमाइंदे बनने दें।
तो मतलब देश की जनता क्या चाह रही है फिर, कौन सी सरकार?
देश की जनता अपने आप फैसला कर लेगी कौन सी सरकार, अपने प्रतिनिधि बदलेंगे। तो ये जब जिद जो कर रहे हैं, जिद जो कर रहे हैं, इससे तो इसका मतलब ये है कि इनको डर है बैलेट पेपर से इलेक्शन कराने में, और इसका मतलब इनको डर है कि देश की जनता इनको नहीं चाहती। इससे तो सिंपल है, देश की जन, जनता बदलाव चाहती है, बदलाव करेगी।
तो मतलब अगर बैलेट पेपर से चुनाव नहीं करा जाता, अगर सरकार नहीं सुनती है, तो फिर क्या करोगे आप लोग?
हम लोग क्या करेंगे वो और आगे देखेंगे अब क्या होगा।
मतलब ये आंदोलन को और आगे बढ़ाया जाएगा?
हमें पूरी उम्मीद है ये तो आंदोलन जब तक इस देश से ईवीएम मशीन बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाएगी, आंदोलन ये ख़त्म नहीं होगा।
आप लोग तक को जो प्रदर्शन कर रहे हैं, जो मार्च निकालने जा रहे हैं, उस तक को तो रोका जा रहा है, डिटेन कर लिया जा रहा है जगह जगह आप लोगों को।
बेटा वो अभी कुछ नहीं है, ये तो एक जस्ट रिहर्सल है। जब मार्च होगा, जब देश बाहर निकलता है तो कोई सेक्शन धारा चौवालीस लगाने वाले भी चुप बैठ जाते हैं, उनको पता है इस वक्त लगाओगे तो सरकार चेंज होगी तो तुम्हारे से हिसाब किताब लिया जाएगा। सब लोग डर जाते हैं। बहुत सारे कर्मचारी अफसर सरकार के असंवैधानिक कामों में फिर साथ देना छोड़ देते हैं, उनके गलत ऑर्डर को मानना छोड़ देते हैं। अभी तो लालच में है, भय में है सरकारी ऑफिसर भी, और भय और लालच में वो गलत काम करते हैं, संवैधानिक काम करते हैं। मेरा हमारा निवेदन है सभी सरकारी कर्मचारियों से भी और अधिकारियों से कि कोई ऐसा काम ना करे जो देश हित में ना हो, जो देश के लोगों के फंडामेंटल राइट का हनन करता हो, जो सरकार के जालसाजी करने में या देश के साथ चोरी या धोखा करने में जो मदद करता है, ऐसा कोई काम ना करें, कोई ऑर्डर ना करे, ऐसी किसी बात को इनको मानने ना, क्योंकि देश के जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव है, मंत्री संतरी जो होते हैं, इनकी वही बात माननी चाहिए जो संवैधानिक हो। अगर वो संवैधानिक नहीं है उसको मानने में किसी का कोई नुकसान नहीं है, बल्कि वो सच्चे और देशभक्त लोगों का यही काम है।
एक और सवाल मैं लेना चाहूँगी कि वो लोग कह रहे थे कि हम सुप्रीम कोर्ट जाकर लाइव डेमो दिखाएंगे, तो इसमें प्रदर्शन की क्या ज़रूरत है? कि उधर तो डिटेन कर लेंगे, वो सीधा जा सकते थे सुप्रीम कोर्ट, वहीं सीधा लाइव डेमो दिखा देते।
हाँ, आगे ऐसा भी करेंगे, सीधे भी दिखाएंगे, सुप्रीम कोर्ट के सामने भी दिखाएंगे, बिना प्रदर्शन के भी दिखाएंगे, मगर ये दोनों कोर्टें साथ हैं, वो एक जागरूक करने के चक्कर में वे लोग जागरूक होंगे इसके बहाने से, और वो कोई वायलेशन करने वाले थोड़ा सारे वकील लोग हैं, संविधान को समझते हैं, धारा चौवालीस को भी समझते हैं, कानून को भी समझते हैं, लोगों के अधिकार को भी समझते हैं और अपनी लिमिट को भी समझते हैं। तो सरकार किसी भी तरह से डिफ्यूज करना चाहती है इस कार्यक्रम को, ये डिफ्यूज नहीं हो गए तो जो लोगों के हाथ में चला गया, देश की जनता के हाथ में चला गया। अब ये संघर्ष समिति भी चाहेगी तो ये मामला रुक नहीं पाएगा।
एक आखिरी सवाल, लोकसभा चुनाव नजदीक है, आप लोग बड़े स्तर पे आंदोलन क्यों नहीं करते ताकि सरकार जल्द से जल्द सुने इस बात को?
आपकी बड़ी अच्छी सलाह है, आप भी देश के नागरिक और वोटर हैं, आप भी चाहते हैं कि गलत हो रहा है और इसमें गड़बड़ के चांस हैं, कभी ये दोबारा लोग कोई भी आदमी ऐसा चालाक आदमी देश में ना आ जाए जो देश के भाईचारे और ज़्यादा नष्ट हो जाए, देश में डेमोक्रेसी ख़त्म हो, देश के लोग बोलने से डर जाएं। अभी डर का माहौल है, लोग बोलते नहीं, और देश में निरंकुश ताकतें और पुलिस स्टेट ना बन जाए जो कि बन चुका है अभी भी, और, और इससे ज़्यादा खतरनाक इमरजेंसी देश में ना लग जाए, इससे मैं आपका भी डर है, आपका क्वेश्चन इसी का, मैं आपकी इस बात से सहमत हूँ कि इसको स्पीडली करना चाहिए और सारे लोग इस बात में चर्चा भी करें। देश से चारों तरफ से फ़ोन भी आ रहे हैं और सब लोग एकजुट है। हो सकता है जो प्रोग्राम बनाया उससे भी पहले और लोग भी इसमें सक्रिय हो जाएं और ये बड़े आंदोलन का रूप ये देश में ले, और ऐसी संभावनाएं लग रही हैं।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इनका यही कहना है कि संभावनाएं लग रही हैं कि बड़े स्तर पर भी करा जाएगा इसको, और साथ ही साथ लगातार जो ये ईवीएम पे सवाल खड़े हो रहे हैं तो उसमें यही माना जा रहा है कि लोकसभा जो चुनाव नज़दीक है, 3-4 महीने में ही होने वाले हैं, तो क्या चुनाव बैलेट पेपर से होंगे या ईवीएम से होंगे? कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय ज़रूर बताइएगा।